नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes में। दोस्तों, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के संबंध में एक ब्रेकिंग न्यूज है, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है। आप लोगों को भी कुछ लोगों को शायद पता चल गया होगा अभी तक। दोस्तों, ये मैटर अब सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुका है। सुप्रीम कोर्ट में इसके खिलाफ जो है, इस मैटर की सुनवाई के लिए कैविएट डाल दी गई है। कैविएट कोई भी डाल सकता है, पक्ष या विपक्ष कोई भी डाल सकता है कैविएट। तो इस सुप्रीम कोर्ट में जो कैविएट डाला गया है वो वंदना सिंह के नाम से डाला गया, जो कि एक शिक्षा मित्र है। तो शिक्षा मित्रों के ग्रुप की तरफ से कैविएट सुप्रीम कोर्ट में डाला गया है। अब आप सोच रहे होंगे कैविएट क्या होता है। कैविएट वो होता है जिसमें कि कोई भी डिसीजन अगर किसी भी चीज़ में लेना है तो उनको सुनना पड़ेगा। मतलब कैविएट मतलब होता है कि मुझे सुनो। तो ये जैसा कि एक लगाया जा रहा था, अनुमान लगाया जा रहा था कि राज्य सरकार कहीं ऐसा ना हो कि बीटीसी और बीएड छात्रों के लगातार जो छात्र उनसे मिल रहे हैं इस संबंध में, और जो नाराज़गी है छात्रों की, इसको दूर करने के लिए कहीं कोई डिसीजन इनके पक्ष में ना ले ले, तो उसको रोकने के लिए कैविएट डाली गई है। अब राज्य सरकार कोई भी डिसीजन बिना शिक्षा मित्रों का पक्ष रखे हुए नहीं ले सकती है। अब कोई भी डिसीजन राज्य सरकार को लेना होगा तो शिक्षा मित्रों का पूरी पूरी सुनवाई होगी, दोनों तरफ से बहस होगी, तभी जाके फाइनल डिसीजन लिया जा सकता है। दोस्तों, इससे एक चीज़ और निकल के आई सामने कि राज्य सरकार जहां डबल बेंच में जाने की सोच रही है और अभी तक तो कोई डिसीजन नहीं लिया, इतना टाइम हो गया, वहीं शिक्षा शिक्षा मित्रों ने तत्परता दिखाई है और वो सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए। बीटीसी और बीएड की भी बात की जाए, इन लोगों ने भी अभी तक कुछ भी नहीं किया। डबल बेंच जाने की सोच रहे थे, लेकिन अभी तक डबल बेंच में ये लोग नहीं गए हैं। तो सुप्रीम कोर्ट जाने के मामले में भी शिक्षा मित्रों ने बाजी मारी है। हाई कोर्ट भी पहले वही गए थे। तो अब इस भर्ती में आगे बहुत समस्याएं आने वाली हैं। तो दोस्तों, ये थी अपडेट एक जो आप लोगों को बताना मैं ज़रूरी समझ रहा था। इस तरह की अपडेट्स आपको समय पर मिलती रहे, इसके लिए अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।